Hey guys, thank you so much for coming back. कैसे हैं आप बच्चे लोग सारे? मेरा नाम है सुनील अधिकारी। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। आज का video one of the most important video होने वाला है। अगर आपका आ, विचार है, आपने सोच लिया है कि यार 12th के बाद हमें कंप्यूटर साइंस फील्ड में अपना कैरियर बनाना है, चाहे आप साइंस स्ट्रीम के हो नहीं हो, आर्ट्स के हो, कॉमर्स के हो, तीनों स्ट्रीम के बच्चों के लिए आज का वीडियो इंपॉर्टेंट है। स्पेशली साइंस वालों के लिए तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं btech, जो कि एक इंजीनियरिंग फील्ड का बहुत चहीता एक कोर्स है, अंडर ग्रेजुएट कोर्स है। btech computer science को कंपेयर करने वाले हैं BCA, bachelor in computer application BCA, जो कोर्स एक आर्ट्स वाला, एक कॉमर्स वाला, एक साइंस वाला, तीनों स्ट्रीम वाले कर सकते हैं। btech की अगर हम बात करें तो btech सिर्फ और सिर्फ साइंस स्ट्रीम के और स्पेशली पीसीएम बैकग्राउंड के बच्चे ही कर सकते हैं। इन दोनों कोर्सेज में आज के वीडियो में फुल कंपैरिजन होने वाला है और मैं आपको श्योरिटी देता हूं कि आज के वीडियो के बाद आपको एक क्लियरिटी हो जाएगी कि सर 12th के बाद, 12th PCM के बाद अगर आप साइंस के स्टूडेंट हैं, सर btech सीएस करना ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा या फिर bca करना रहेगा। चलिए स्टार्ट करेंगे आज के वीडियो को। सबसे पहले आपकी स्क्रीन पर एक सुंदर सी स्लाइड आपको दिख रही होगी जहां पर पैरामीटर्स लिखा हुआ है। एक तरफ है btech, दूसरी तरफ है bca, राइट। चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले फैक्टर्स से, जो कि है मीनिंग। मीनिंग से हम बेसिक नॉलेज ले लेते हैं दोनों कोर्सेज के बारे में। देखिए btech CSE बोलते हैं, कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग इसको बोलते हैं। तो bachelor of technology in computer science and engineering चार साल का हमारा अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम है। सबसे पहली बात क्या है, btech हमारा चार साल का अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम है। bca अगर हम बात करें तो ये तीन साल का होता है। btech में आते हैं वापस से हम, it deals with the development as well as designing of computer software and hardware processes. देखिए नाम से पता लग रहा है BTech, right, bachelor in technology, right, bachelor in technology, तो ये इंजीनियरिंग फील्ड है। तो कंप्यूटर में क्या होगा, यहाँ पर सॉफ्टवेयर, जो कंप्यूटर सॉफ्टवेयर होते हैं, हार्डवेयर प्रोसेस होता है, उनका more of a engineering part है, राइट, कि उस प्रोसेस को डेवलप कैसे करना है, सेटअप कैसे करना है, मेंटेनेंस कैसे करनी है, रिपेयरिंग वगैरह कैसे करनी है। सो इंजीनियरिंग में मेन बेसिक फोकस अपना ये रहता है, right, development as well as designing. Development, develop करना, डेवलप मतलब बनाना, उस प्रोसेस को बनाना, सॉफ्टवेयर को बनाना, हार्डवेयर को रिपेयर करना, मैनेज करना, सेटअप करना और उनका डिज़ाइन करना। क्लियर हो रहा है बच्चों? देखिए नाम से ही हम पकड़ रहे हैं मीनिंग को, राइट। आगे बहुत सारे पैरामीटर्स हैं, लेकिन सबसे पहला मीनिंग समझना बहुत ज़रूरी है। देखिए bca क्या है, तीन साल का कोर्स है। यहाँ पर in depth knowledge of technical areas of industrial computing system.
Bachelor of computer application, BCA का फुल फॉर्म क्या है? Bachelor of computer application, right. So जो कंप्यूटर्स है वो किस किस फील्ड में काम आते हैं, किस किस तरीके से काम आते हैं, मतलब जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, कंप्यूटर्स है, इंटरनेट है, जितने भी सिस्टम है वो किस किस फील्ड में किस किस तरीके से काम आते हैं, ये मेन हमारा होता है BCA में, बैचलर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन में। BTech more of a engineering side, setup, designing, development, maintenance, right. और जहां पर BCA की बात करें तो इन डेप्थ नॉलेज दी जाती है technical areas of industrial computing system, मतलब वेरियस वेरियस इंडस्ट्री में, बिजनेसेस में कंप्यूटर सिस्टम या कंप्यूटर जो फील्ड है, वेरियस वेरियस जो कंप्यूटर का फील्ड है, सॉफ्टवेयर है, कोडिंग है, राइट, गेमिंग वगैरह है, एनिमेशन वगैरह है, डिजिटल मार्केटिंग है। सो वेरियस वेरियस हम कंप्यूटर की मदद से, इंटरनेट की मदद से कौन कौन से बिजनेसेस की हेल्प कर सकते हैं, that is the main purpose of a BCA। Clear हो रहा है? बहुत इन डेप्थ, बहुत ही सिंपल तरीके से आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं मैं, राइट। ड्यूरेशन आपको पता लग गया, सेकंड पॉइंट बिल्कुल क्लियर है, ड्यूरेशन चार साल, तीन साल, ये क्लियर हो गया, मीनिंग क्लियर हो गई, ड्यूरेशन क्लियर हो गया। चलिए अब आगे बढ़ते हैं एलिजिबिलिटी पे। एलिजिबिलिटी क्या है, देखिए btech की बात करें तो यहाँ पर आपका 12th कंप्लीट होना ज़रूरी है, मिनिमम फिफ्टी परसेंटेज आपकी होनी चाहिए। पीसीएम बैकग्राउंड होना बहुत ज़रूरी है, मैथमेटिक्स का बैकग्राउंड होना ज़रूरी है btech को करने के लिए, राइट। और BCA की बात करें तो 12th पास होना चाहिए, फिफ्टी परसेंट, फिफ्टी परसेंटेज से होना चाहिए। स्ट्रीम यहाँ पर मैटर नहीं करती, आई रिपीट, btech के लिए आपका पीसीएम बैकग्राउंड होना ज़रूरी है। BCA के लिए कोई भी स्ट्रीम मैटर नहीं करती है। ज़्यादातर कॉलेजेस मैथ को प्रेफर करते हैं, मतलब commerce with math, arts with math, science with math को प्रेफर करते हैं, लेकिन विदाउट मैथ भी कई ऐसे कॉलेजेस हैं जो कि BCA में आपको एडमिशन दे देंगे, स्ट्रीम यहाँ पर मैटर नहीं करती है। चारों पॉइंट क्लियर हो गए, आगे बढ़ें। चलिए एडमिशन प्रोसेस, देखिए यहाँ पर btech की बात ले लो या फिर BCA की बात ले लो, दोनों में ही एंट्रेंस के बेसिस पर जितने भी अच्छे कॉलेजेस हैं, मेरिट बेसिस पर भी बहुत से कॉलेज देते हैं, लेकिन हम बात कर रहे हैं टॉप कॉलेजेस की जहां पर आप एडमिशन ले सकते हैं। सब के सब खुद का एंट्रेंस लेते हैं btech में, और BCA में तो एंट्रेंस के साथ साथ पर्सनल इंटरव्यू का भी राउंड होता है, बहुत सिंपल होता है, ज़्यादा टफ नहीं होता, दोनों राउंड होते हैं, राइट। तो हमें ध्यान में रखनी है कि जो भी हम एडमिशन ले रहे हैं, जहाँ पर भी हम एडमिशन ले रहे हैं, जिस भी कॉलेज में हम एडमिशन ले रहे हैं, उसके बारे में हमें नॉलेज हो, उस एंट्रेंस के बारे में हमें पता हो, अच्छे से प्रिपेयर हो, अच्छे मार्क्स हमें सिक्योर करने हैं ताकि हम उस कॉलेज में एडमिशन ले पाए। Am I making sense, yes और नो, राइट। टॉप कॉलेजेस की बात कर लेते हैं। देखिए अब एडमिशन लेना भी तो ज़रूरी है। btech की बात करेंगे तो जितने भी बच्चों देखो btech का one of the most important examination होता है आईआईटी जेई, जिसके बेसिस पर टॉप इंजीनियरिंग कॉलेज मिलते हैं। वैसे तो और भी होते हैं, जैसे बिरला इंस्टीट्यूट का बिटसैट होता है, राइट, वेलोर इंस्टीट्यूट का वी आई टी ट्रिपल ई होता है, राइट, सिम्बोसिस का अलग से होता है, एम एस सेट होता है, बहुत सारे अलग एंट्रेंस हैं। लेकिन जो टॉप कॉलेजेस की बात करेंगे तो भाई आईआईटी है, राइट, ट्रिपल आई टीज़ है, एन आई टीज़ है, सी एफ टीज़ हैं, तो बहुत अच्छे अच्छे कॉलेजेस हैं। जैसे कि आईआईटी न्यू दिल्ली है, आईआईटी मद्रास है, चेन्नई है, बॉम्बे है, खड़गपुर है, कानपुर है, चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी है। तो ये क्या है, टॉप कॉलेजेस हैं जिनके थ्रू आप अपना btech computer science से कंप्लीट कर सकते हैं। बात करें bca की तो Bennett university Noida, Presidency college Bangalore, Christ university Bangalore, Chandigarh university, SRM institute Chennai का, सिम्बोसिस इंस्टीट्यूट हमारा पुणे का। तो ये काफ़ी अच्छे इंस्टीट्यूट हैं जो कि आपको BCA course में एनरोलमेंट करते हैं, एडमिशन देते हैं और जिसके थ्रू आप BCA अपना कंप्लीट कर सकते हैं। यहाँ तक क्लियर हो रहा है बच्चों? दोनों के लिए एंट्रेंस लगेगा, एंट्रेंस में अच्छे मार्क्स लाइए। देखिए ये जो मैं कॉलेजेस के नाम ले रहा हूँ ना, ये सारे टॉप क्लास कॉलेजेस हैं, तो इनमें एडमिशन के लिए आपको एंट्रेंस अच्छे मार्क्स से पास करना पड़ेगा। यस और नो? चलिए जॉब रूल्स की बात करें, btech की सबसे पहले बात करेंगे तो बच्चों यहाँ पर आप देखो टीचिंग लाइन में जाके प्रोफेसर वगैरह बन सकते हैं, कंप्यूटर प्रोग्रामर बन सकते हैं, वॉइस इंजीनियर बन सकते हैं, सॉफ्टवेयर इंजीनियर बन सकते हैं, वेब डेवलपर बन सकते हैं, रिसर्च एंड डेवलपमेंट में एप्लीकेशन इंजीनियर बन सकते हैं, वेब डिज़ाइनर बन सकते हैं, आईटी कोऑर्डिनेटर बन सकते हैं, डाटा सिक्योरिटी ऑफिसर बन सकते हैं, क्वालिटी इंजीनियर आप बन सकते हैं, प्रोसेस इंजीनियर आप बन सकते हैं, सिस्टम एनालिस्ट आप बन सकते हैं, राइट। तो वेरियस वेरियस हमारे पास करियर ऑप्शन है। bca की बात करें तो software engineer, software consultant, network engineer, database administrator, test engineer, programmer है, वीडियो गेम डिज़ाइनर है, मैनेजमेंट कंसल्टेंट है, आईटी कंसल्टेंट है, मोबाइल एप्लीकेशन डेवलपर है, कंप्यूटर सिस्टम एनालिस्ट है, नेटवर्क सिक्योरिटी इंजीनियर है। सो बहुत सारे कैरियर ऑप्शंस हैं यार, बहुत सारे कैरियर ऑप्शंस हैं, आपको चूज़ करना है दोनों में से कौन सा कोर्स आपके लिए सूटेबल होगा, राइट। चलिए फीस की बात करूं तो देखिए मेजर मेजर डिफरेंस यहां पर देखने को मिलेगा। btech काफ़ी ज़्यादा महंगा है if you are comparing that with a BCA। दो लाख से लेकर दस लाख चार साल का आपके btech CS के प्रोग्राम की फीस रहेगी। bca की बात करें तो एट्टी थाउजेंड से लेकर फोर लाख के नियर अबाउट आपका तीन साल का bca कंप्लीट हो जाएगा। ये डिपेंड करता है कि इन कॉलेजेस में आप एडमिशन ले रहे हैं, उसकी रेपुटेशन क्या है, प्लेसमेंट रिकॉर्ड कैसा है, लेकिन फिर भी मैंने एक एवरेज फीस आपको बताने की यहाँ पर कोशिश करी है, राइट। चलिए सैलरी की बात करें, एक नॉर्मल सी बात है यार, इतना पैसा देके कोई भी कोर्स कर रहे हो btech की अगर हम बात करें तो सैलरी का जो लेवल है, स्ट्रक्चर है, जो पेमेंट है, थोड़ा सा ज़्यादा रहता है फॉर btech ग्रेजुएट्स, तीन लाख से लेकर पाँच लाख, लेकिन बहुत कम भी नहीं है। bca का दो लाख से लेकर चार लाख, दोनों ही फील्ड में जितना एक्सपीरियंस आप गेन करेंगे, जितना स्किल को इंप्रूव करेंगे, जितनी अच्छी ऑर्गेनाइजेशन के साथ जुड़ेंगे, उतना ही जल्दी आपका कैरियर ग्रोथ होगी, कैरियर की ग्रोथ होगी और उतनी ही जल्दी आपका जो सैलरी वगैरह है, स्ट्रक्चर जो है वो इंक्रीज होता रहेगा, राइट। यस और नो, क्लियर हो रहा है यहाँ तक वीडियो? अगर यहाँ तक मेरे साथ आ गए हैं, समझाने का तरीका अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर बनता है इस वीडियो पे, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। टॉप रिक्रूटिंग ऑर्गेनाइजेशन मतलब कौन सी ऑर्गेनाइजेशन में आप जॉब कर सकते हैं, रेपुटेड फर्म है। देखो सपना होता है सबका टीसीएस में वर्क करने का, इन्फोसिस में वर्क करने का, विप्रो में वर्क करने का, सेंट्रल में वर्क करने का, हेक्सावेयर में वर्क करने का, राइट। BCA की बात करें तो यहाँ पर भी रेपुटेड ई कॉमर्स फर्म है कई, अमेजॉन है, एचसीएल है, कैम्पिगेमिनी है, विप्रो है, टीसीएस है, एसेंचर है, गूगल है। तो बहुत सारे आईटी जो फर्म होती है ना, information technology firm, IT firm, IT firm के लिए प्रिफर्ड रहती है दो, या तो BCA कर लीजिए या फिर btech CSE कर लीजिए, राइट। मैं रिकमेंड करूंगा या आ, आपके लिए सजेस्ट करूंगा, मैं वो कंक्लूजन बताऊंगा ना, लास्ट में बताऊंगा, अभी तक थोड़ा सा सस्पेंस रखते हैं, कैरियर ग्रोथ पहले डिस्कस कर लेते हैं। देखिए, scope of career growth is high after three to four year of experience, right. तीन से चार साल के एक्सपीरियंस के बाद कैरियर ग्रोथ काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगी। An IT professional can lead a team. IT का जो प्रोफेशनल है, मतलब आप जब इंजीनियर बन जाओगे तो आपको आईटी प्रोफेशनल बोला जाएगा। आप टीम को लीड कर सकते हो एक सर्टेन एक्सपीरियंस लेने के बाद। एक टीम को लीड करोगे तो नॉर्मल सी बात है यार, बहुत अच्छा आपका पाँच से छः लाख पर एनम का आपका सैलरी पैकेज रहेगा, right. BCA followed by MCA. देखिए अगर आप BCA के साथ ना एमसीए कर लेते हो तो सोने पे सुहागा वाली बात है, बहुत ही अच्छा करियर ऑप्शन है आपके लिए BCA के बाद एमसीए करना, और यहाँ पर बेटर कैरियर अपॉर्चुनिटी मिलेगी, बेटर कैरियर ग्रोथ मिल सकती है आपके जो प्रोफेशन को, राइट। चलिए अब कंक्लूजन में आते हैं। बहुत सारे टॉपिक्स हमने डिस्कस कर लिए, कंक्लूजन क्या है मेरी तरफ से, मेरा पर्सनल ओपिनियन ये है, अगर आप साइंस के छात्र हैं, साइंस के छात्र हैं, पीसीएम बैकग्राउंड से हैं और आ, पढ़ाई में अच्छे हैं, पढ़ाई में अच्छे हैं, सो आपको आईआईटी की, जेईई की तैयारी करनी है। उसमें जितना अच्छा हो सके परसेंटेज स्कोर करनी है जेईई मेंस में। एडवांस में होता है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन जेईई मेंस के थ्रू भी बहुत अच्छे कॉलेजेस मिल जाते हैं जहां पर आपको btech की सीएस ब्रांच मिल जाएगी। पढ़ाई में मेहनत करिए, एंट्रेंस को क्रैक करिए और btech सीएस करिए, specially for those who are in PCM background और from PCM background and are of a good intelligence level, जिनका इंटेलिजेंस लेवल अच्छा है, पढ़ाई में अच्छे हैं, राइट। अगर आप पीसीएम बैकग्राउंड के हैं, आपने ले तो लिया पीसीएम, लेकिन यार पढ़ने में उतने अच्छे नहीं है, कंप्यूटर में इंटरेस्ट है, दोनों फील्ड के लिए भैया कंप्यूटर में इंटरेस्ट नहीं है तो पैसे देखकर मत आना इस फील्ड में, दोनों ही फील्ड कंप्यूटर स्पेसिफिक डोमेन है, राइट। मैं बात कर रहा था पीसीएम के आप स्टूडेंट हैं, वो पढ़ाई में अच्छे नहीं हो तो आप क्या कर सकते हो, तो आपके लिए आईआईटी वगैरह क्रैक करना बहुत मुश्किल रहेगा, तो आप ईजिली ऑप्शन या ईजी ऑप्शन रहेगा BCA आपके लिए करना। लेकिन BCA किसी भी तरीके से ईजी कोर्स नहीं है, पहले ही मैं बता दूं, मेहनत तो आपको वहाँ पर भी करनी पड़ेगी, लेकिन रिलेटिवली ईजी रहेगा आपको BCA के कॉलेज मिलना, right. If you are not good at your studies, अगर आप आईआईटी के या इंजीनियरिंग एंट्रेंस क्रैक नहीं कर पा रहे तो आप BCA कर सकते हैं। यहाँ तक क्लियर हो रहा है, राइट। तो मैंने क्लियर कर दिया। और अगर आप देखिए, नॉर्मल सी बात है, आर्ट्स के हैं, कॉमर्स के हैं, तो ऑब्वियस सी बात है आप btech नहीं कर सकते। आपके लिए सबसे बेस्ट जो ऑप्शन है, प्रीफर्ड जो ऑप्शन है बच्चों, वो BCA का है। लेकिन एक डिस्क्लेमर मैं पहले ही दे दूं, डिस्क्लेमर BCA को करने से पहले मैं देना चाहता हूं हर एक बच्चे के लिए, ये ईजी कोर्स किसी भी तरीके से नहीं है। यहाँ पर साइंस बैकग्राउंड के भी कई सब्जेक्ट आते हैं जो कि बिगिनिंग लेवल के आते हैं, फंडामेंटल लेवल के हैं, कर लोगे आप। अकाउंटेंसी भी आती है, राइट। बेसिक जो फंडामेंटल्स आते हैं, प्रैक्टिकल्स हैं, थ्योरेटिकल हैं, तो एक बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है। पढ़ने की ज़रूरत पड़ेगी, मेहनत बहुत ज़्यादा करनी पड़ेगी, राइट। ऐसा नहीं है कि आपने BCA में <clears throat> सॉरी एनरोलमेंट ले लिया तो आपको लगता है कि यार पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बहुत टफ है। अगर मैं इसको बीकॉम से कंपेयर करूं, बीबीए से कंपेयर करूं, बीएचएम से कंपेयर करूं, बीए से कंपेयर करूं, बीएससी से कंपेयर करूं, BCA सबसे हार्ड पड़ेगा। BCA सबसे हार्ड पड़ेगा। btech के बाद सबसे हार्ड कोर्स मैं बोलता हूं BCA है, राइट। सो ये इजी कोर्स नहीं है। लेकिन यार अगर आपका इंटरेस्ट कंप्यूटर में ही है, सॉफ्टवेयर, कोडिंग, हार्डवेयर वगैरह, नेटवर्किंग वगैरह, डाटाबेस वगैरह, इनमें अगर आपका इंटरेस्ट है तो यार कोई भी चीज़ वहाँ पर फिर हार्ड नहीं है ना। जो चीज़ हम इंजॉय करते हैं वो चीज़ हमारे लिए मुश्किल क्या है, राइट। मान के चलिए मुझे क्रिकेट बहुत पसंद है, राइट, और आप हैं क्रिकेट का ए बी सी डी भी नहीं जानते हो, तो यार मुझे क्रिकेट खेलना बहुत पसंद आएगा, मैं एक्सपर्ट बनना चाहूँगा उस पर। लेकिन आपको तो वो बहुत हार्ड लगेगा ना, क्योंकि आपको तो वो आता ही नहीं है। अगर आपको बोला जाए कि आपको क्रिकेट खेलना है, सीखना है, आपका ना तो इंटरेस्ट है ना आपको खेलने में मज़ा आएगा। सेम विद अ BC, अगर आपको कंप्यूटर में इंटरेस्ट है तो कितना भी हार्ड हो मज़ा आएगा, सॉर्ट आउट करने में मज़ा आएगा, पढ़ने में मज़ा आएगा, नॉलेज को एक्वायर करने में मज़ा आएगा, राइट। तो सिंपल सा फंडा ये है लाइफ का कि चीज़ें वो करनी है जिस पे हमारा इंटरेस्ट होता कि हम उसमें अच्छे बन सके। अच्छे बनोगे तो आपको कैरियर ग्रोथ में ज़्यादा अपॉर्चुनिटी मिलेगी। आई होप सो आज का वीडियो सेशन पसंद आया होगा। ऐसे ही सेशन रेगुलर, जी हाँ रेगुलर आते रहते हैं इस चैनल पे। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, नोटिफिकेशन बेल को हिट करना मत भूलिएगा। ऐसे ही किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ मिलेंगे नए वीडियो में। Till then take care, good bye. पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, क्योंकि आपका भी दिन आएगा। Thank you so much.